Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं class 7th math related question exercise 7.2 और क्वेश्चन नंबर है थर्ड। प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 2 तक हम कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर अभी तक आप वीडियो नहीं पढ़ पाए हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, यहाँ सब सभी वीडियो पढ़ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमसे क्या कह रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखे हुए हैं। द थ्री साइड्स, आपको थ्री साइड दी गई ऑफ ट्राइंगल, ट्राइंगल्स की are three x square plus two x minus one है and four x square plus x plus four है और five x square plus three x minus two है। Find the perimeter of triangle. आपको क्या बताना है कि हमें उस ट्राइंगल्स का पेरीमीटर आपको फाइंड आउट करना है। तो देखिए इस टाइप का एक ट्राइंगल शेप हमें दिया गया है और इस ट्राइंगल्स में आपको थ्री साइड दी गई है। तो देखिए वन साइड, ये आपकी सेकंड साइड हो गई और ये आपकी कौन सी है, थर्ड साइड यहाँ पर आपको दी गई है। तो देखिए फर्स्ट साइड की वैल्यू हमें दी गई है, तो यहाँ पे फर्स्ट साइड की वैल्यू क्या है, three x square plus two x minus one. देखिए फर्स्ट साइड की वैल्यू हो गई है और सेकंड साइड की वैल्यू हमें क्या दी गई है, four x square plus x plus four, ये हमें सेकंड साइड की वैल्यू दी गई है। और थर्ड साइड की वैल्यू क्या दी गई है, five x square plus three x minus two, तो ये हमें थर्ड साइड की वैल्यू दी गई है। आपसे क्वेश्चन इसमें ये पूछ रहे हैं कि आप हमें इसमें क्या बताइए, पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल्स। तो सबसे पहले पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल्स के लिए फॉर्मूला लर्न कर लीजिए। Perimeter of triangle equal to sum of all side, यानी जो भी आपकी साइड दी गई हैं उनको हम क्या करेंगे, सम कर देंगे, दैट इज अ आंसर। तो यहां पर क्या कर रहा है कि हमें पेरी ऑफ ट्रायंगल बताने हैं और सम ऑफ ऑल साइड, तो जो भी वैल्यूज आपको दी गई हैं उनको हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो जो वैल्यू दी गई उनको आप प्लस कर लीजिए, तो लिख लीजिए three x square plus two x minus one in bracket closes, plus का साइन, और नेक्स्ट नंबर यहाँ पे नोट करेंगे। नेक्स्ट नंबर हमें क्या दिया गया है, four x square plus x plus four, ये हो गई हमारी सेकेंड साइड। इसके बाद देखिए थर्ड साइड हमें क्या दी गई है, five x square plus three x minus two, और ये हुई हमारी थर्ड साइड। तो तीनों साइड हमने यहाँ पर नोट कर ली है और इनको आप, आप सोल्यूशन करिए, दैट इज अ आंसर। इसके लिए क्या करेंगे, देखिए जो भी ब्रैकेट्स दिए गए इनको आप ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ओपन करें, three x square plus two x minus one, देखिए यहाँ पे प्लस का साइन लगा हुआ है, इसका मतलब जो ब्रैकेट्स के साइन होंगे वो बिल्कुल चेंजमेंट नहीं होंगे। हाँ, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप सीख लीजिए, अगर ब्रैकेट्स के पहले माइनस का साइन होता तो जो ब्रैकेट्स के अंदर साइन दिए गए हैं वो साइन चेंज कर देते हैं, क्योंकि माइनस से मल्टीप्लीकेशन हम करते हैं, इसलिए हम वहां पर जो भी ब्रैकेट्स के अंदर के साइन होते हैं उनको चेंज कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर प्लस का साइन है तो कोई भी साइन चेंज नहीं करेंगे, जो भी नंबर है आप उनको नोट कर सकते हैं। तो देखिए आप four x square plus x और प्लस फोर, थर्ड जो दिया गया उसमें भी देखिए सेम ऐसी प्लस का साइन लगा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप भी इस नंबर को ऐसे ही नोट कर सकते हैं। नंबर नोट कर लीजिए five x square plus three x और माइनस टू, तो देखिए ये नंबर हमने यहाँ पर नोट कर लिए। अब सोल्यूशन पे ध्यान देते हैं।
देखिए जब भी आपको नंबर ऐसे दिए जाएं तो उनको सोल्यूशन ध्यान रखिए कि जो x की स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर वाले नंबर दिए गए हैं, कुछ कुछ x वाले नंबर है और कुछ सिर्फ ओनली नंबर दिए गए हैं। तो जब भी आप इस तरह के नंबर प्लस करें या माइनस करें तो नंबर कैसे होंगे, जो एक्स स्क्वायर वाले होंगे वो उन्हीं के साथ प्लस कर सकते हैं या माइनस कर सकते हैं, ठीक है। जो एक्स वाले वैल्यू होगी वो एक्स वाले के साथ में ही आप प्लस कर सकते हैं या माइनस कर सकते हैं, और जो नंबर सिर्फ ओनली दिए गए वो नंबर नंबर ही आप प्लस कर सकते हैं या माइनस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान जरूर रखिएगा, यानी डायरेक्टली आप बस ऐसे नोट कर दिए तो ये जरूर ध्यान रखिएगा जब भी आपके एक्स स्क्वायर के वैल्यूज हो उनके साथ ही प्लस या माइनस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्लस का three x square plus four x square और प्लस फाइव एक्स स्क्वायर, तो थ्री फोर सेवन और सेवन फाइव क्या हुआ ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, यानी सभी एक्स स्क्वायर को क्या कर देंगे प्लस कर देंगे तो आंसर हमें क्या मिलेगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। तो ये दोनों सभी नंबर क्या थे प्लस प्लस के, three plus four plus seven हो गया और सेवन फाइव प्लस करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हम लिख सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट अब नंबर देखते हैं एक्स वाले, तो देखिए टू एक्स, ये वन एक्स है, ये देखिए यहाँ पर एक्स लिखा हुआ है तो यहाँ पे वन हिडन होता है तो वन आप मान सकते हैं इसे, तो टू एक्स ये वन एक्स मिलकर हो गए थ्री एक्स और ये थ्री एक्स, तो थ्री थ्री मिलकर क्या हो गए यहाँ पर ये प्लस का सिक्स एक्स। I hope इतनी बात तो आपको क्लियर हो गई होगी, तो पूरा वीडियो देखते रहिए जिससे क्वेश्चन सभी क्लियर हो जाएं और कोई भी डाउट्स आपके ना रह जाएं। यहां पर देखिए टू एक्स और वन एक्स थ्री एक्स और थ्री एक्स मिलकर हो गए सिक्स एक्स। अब ध्यान देने वाली बात है जो नंबर नंबर है यानी सिर्फ ओनली न्यूमेरिकल नंबर, तो माइनस वन लिखा हुआ है, ये प्लस फोर है, ये माइनस टू है, तो बस अब यहीं पर ध्यान रखना है। अब यहां पर देखिए नंबर एक माइनस का मिल गया और नंबर कुछ मिल गया प्लस के, तो जब प्लस के नंबर कुछ मिल जाए कुछ माइनस के मिल जाए तो सबसे पहले क्या करते हैं, जैसे माइनस माइनस के मिल रहे हैं तो दोनों नंबर प्लस हो जाएंगे और साइन किसका लगाएंगे माइनस का। तो ध्यान रखिए माइनस वन और माइनस टू मिलकर क्या हो गए माइनस थ्री, और यहां पर नंबर क्या लिखा है प्लस फोर, तो उसे आप लिख लीजिए। ये हम नेक्स्ट स्टेप पे सोल्यूशन कर लेंगे। ध्यान रखिएगा जब भी नंबर आपको ऐसे मिल जाए तो फिर कैसे सोल्यूशन करेंगे, पहले आप माइनस माइनस को लिखेंगे, तो देखिए माइनस माइनस को प्लस किए तो क्या हो गया minus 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 one minus two plus करेंगे माइनस थ्री हो गए, दोनों नंबर क्योंकि माइनस माइनस के हैं तो उनको प्लस करते हैं और साइन किसका लगाते हैं माइनस का, तो माइनस थ्री और ये प्लस फोर लिखा उसको आप रहने दीजिए। चलिए नेक्स्ट स्टेप पे ध्यान दीजिए। अब देखिए ये तो सोल्यूशन हो चुके तो ये तो आंसर लिख लीजिए twelve x square plus six x और ये देखिए माइनस थ्री प्लस फोर, तो जब नंबर आपको एक माइनस का मिले और एक नंबर प्लस का मिले तो ग्रेटर नंबर से लोएस्ट नंबर माइनस करिए, तो फोर में थ्री माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा वन, और साइन किसका लगाएंगे जो ग्रेटर नंबर होगा, तो फोर ग्रेटर नंबर उसका साइन लगा दीजिए plus one, that is answer. ये है आपका पैरीमीटर जो हमने यहाँ पर फाइंड आउट कर लिया। तो I hope ये क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए होंगे। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन मिनिमम फोर फाइव मार्क में क्वेश्चन आते ही हैं, तो बहुत ध्यान से पढ़िए और पूरा वीडियो देखिए जिससे सभी क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएं।
तो देखिए ट्रायंगल रिलेटेड क्वेश्चन थे जिसमें फार्मूला होता है perimeter of triangle equal to sum of all side. इसके बाद वैल्यू हमने नोट कर लेते हैं और इसके बाद इसको प्लस करते हुए ब्रैकेट सभी ओपन कर दिए और फिर हमने सोल्यूशन कर दिया, दैट इज आंसर। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए। वीडियो पसंद आए क्वेश्चन समझ तो लाइक जरूर करते चलिए, और आप हमारे चैनल पर नए हो अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए मिलते हैं next question, question number fourth में, नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching this video.